क्रांतिकारी थे, वो बहुत पढ़े लिखे थे और वकालत भी करते थे। क्रांति का ऐसा जुनून छाया उन पे कि वो सब कुछ छोड़कर आंदोलन में कूद पड़े और अंग्रेज़ों को भगाने के लिए यहाँ से दिन प्रतिदिन दिन रात एक करने लगे। हाँ, हम हम बात कर रहे हैं चंद्रशेखर आज़ाद जी के बारे में, जिन्हें प्यार से लोग पंडित जी के नाम से जानते हैं। आइए हम उनके बारे में जानते हैं और जानना भी चाहिए। प्रत्येक भारतवासी को अपने शहीदों के जानना भी चाहिए ताकि जो आज़ादी हमें मिली है हम उसका महत्व समझ सक समझ सकें कि कितने त्याग समर्पण से वो आज़ादी मिली है। महान क्रांतिकारी का परिचय, जिसने भारत के निर्माण में अपना जीवन बलिदान कर दिया, ऐसे युवा क्रांतिकारी के के बारे में हम लोग जानते हैं। चंद्रशेखर आज़ाद पंडित जी, पूरा नाम चंद्रशेखर सीताराम तिवारी, जन्म स्थान भावना छबुआ जिला, जो वर्तमान में जिला अलीराजपुर मध्य प्रदेश में पड़ता है। जन्म तिथि 23 जुलाई 1906। पिता पंडित जी सीताराम तिवारी, माता जगरानी देवी। चंद्रशेखर आज़ाद ने अपनी माता जी को ये वचन दिया था कि वो जीते जी अंग्रेज़ों के हाथ नहीं आएंगे, क्योंकि माता जी इनकी चिंतित रहा करती थी कि उस समय जो क्रांतिकारी थे, युवा क्रांतिकारी थे, उन्हें ज़बरदस्ती अंग्रेज उन्हें फांसी पर किसी न किसी बहाने से लटका देते थे। तो इसको लेकर चिंतित थी, इसलिए आज़ाद पंडित जी ने अपनी माता जी को वचन दिया था कि वो जीते जी अंग्रेज़ों के पकड़ में नहीं आएंगे। शहीद स्थल अल्फ्रेड पार्क इलाहाबाद, किसी मुखबिर जिसका नाम बदलकर अब आज़ाद चंद्रशेखर आज़ाद पार्क रख दिया गया और इलाहाबाद का नाम बदलकर प्रयागराज रख दिया गया है। किसी मुखबिर की सहायता से पंडित जी अंग्रेज़ों को यह पता चल गया कि पंडित जी अल्फ्रेड पार्क में मौजूद हैं। वो अपनी पूरे लाव लश्कर से पंडित जी को उन्होंने घेर लिया। पंडित जी से उनके संघर्ष हुआ उसी कंपनी गार्डन में, जो पहले अल्फ्रेड पार्क है उसको कंपनी गार्डन के नाम से भी जाना जाता है। तो जब एक गोली बची तो पंडित जी ने अपने वचन को निभाते हुए वो गोली अपने सिर में मार ली, जिससे वो शहीद हो गए और जीते जी अंग्रेज़ों के हाथ में नहीं आए। वो तिथि थी 27 फरवरी 1931। पंडित जी चौबीस लगभग 24 वर्ष की अवस्था में अपने जीवन को का बलिदान कर दिया इस भारत के निर्माण में। पंडित जी अपने जीते जी जिन संगठनों से वो जुड़े रहे वो थे संबंधित संगठन थे Naujawan Sabha, Kriti Kisan party, Hindustan socialist republican association, इन संगठनों से पंडित जी जुड़े रहे। इसके अलावा भी पंडित जी गोपनीय तरीके से ओरछा के जंगलों में गोपनीय तरीके से शस्त्र चलाना, युवाओं को प्रशिक्षण देना और गोपनीय तरीके से भारत की अंग्रेज़ों के प्रति जितनी भी गतिविधियाँ थी उसमें संलिप्त रहते थे। पंडित जी का यह मानना था कि वो अहिंसा या त्याग के माध्यम से ही आज़ादी नहीं पा सकते, इसलिए उन्होंने ये रास्ता भी अपनाया।
तो मित्रों, ये रहे रही हम लोगों की पंडित पंडित जी के बारे में चर्चा। अगर आपको चंद्रशेखर आज़ाद जी के बारे में कुछ जानना है तो आप हमें कमेंट करें और ये सूचना कैसी लगी वो भी हमें बताएं। आज यही ये चर्चा यहीं तक। अगले अंक में हम लोग किसी अन्य क्रांतिकारी के बारे में जानेंगे। धन्यवाद।